प्रोक समदान में आपका स्वागत है, आज हम आपको समंद शक्तिवर तक अर्दात यादा सक्ति बढने के लिए कुछ ग्रेल्य नुक्से बताने जा रहे हैं, ये नुक्से वैदों से प्रामर्स करके आपको हम बता रहे हैं, इन ग्रेल्य नुक्सों का मतलब है, कि आप जिस भी कार्याग करें इसको बड़ी लगन से करें और आपकी सोच बड़े और जिससे आपको उसमें सफलता मिले इसलिए आप इनको इस्तेमाल कीजिए अगर आपको फैदा हो इनको सब्सक्राइब लाइक शेर अवस्य कीजिए और आप चाते हैं कि वीडियो के लिए सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले उसके लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी तो अब यह हम आपको ग्रेलो नुक्से पताने जा रहे हैं नमबर एक, संक्पुस्पी 50 ग्राम, मिस्री 50 ग्राम, दोनों को लेकर कूट पीस कर कबड़ छंड कर चुर्ण बना लें, 6 ग्राम चुर्ण हरोज सुबै गाएं के दूद के साथ लें, यह बलवर्तक भी है और मस्तिक के विकारों को दूर करता है और स्मंड शक्ति को बढ़ नमबर दो, माल कंगनी का चुर्ण 3-3 ग्राम सुबै शाम दूद के साथ लेने से भी श्मंड शक्ति बढ़ती है नमबर तीन, आफशक्ता उनसार वच्च कूट पीस कबड़ छंड करके रख लें, हर रोज सुबै एक ग्राम चुर्ण को लेकर उपर से गाएं का दूद प बढ़ाती है इसमें भी बढ़ाने में सायक है गी की माली से सिर के रोग भी दूर होते हैं नमबर पांच माल कंगनी के बीज पहले दिन एक, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन इसी परकार बढ़ाते वे 21 तक ले जाएं फिर गटाते वे एक तक ले आएं बीज निगल कर उपर से गाएं का दूद का पान करें बुद्धी बढ़ाने के लिए बहुत ही उत्तम योग है नमबर छे संका, हुली, बुटी, साथ ग्राम, काली मिर्च, साथ नग, दुन्नों को ठंडाई की बाती गोट कर मिस्री या सहध मिलाकर पीने से समन शक्ति बढ़ती है अभी आपको समन शक्ति के लिए जो ग्रेलो नुक्से बताएं आप इनको इस्तेमाल कीजिए और आपको इनके बारे में कुछ भी पूछना है हमारे को कमेंट कीजिए और इनको जब आपको फैदा लगे सब्सक्राइब, लाइक, शेर, अवस्या कीजिए